अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे बच्चों, आज हम हैं पेज नंबर फिफ्टी टू पर और हमारे चैप्टर का नाम है अपना घर सबसे प्यारा। ठीक है तो हम पढ़ते हैं और देखते हैं कि इस लेसन में क्या दिया गया है। <clears throat> यहाँ पर बातचीत दी गई है। देखिए, रोहन बेटा, चिड़िया के बच्चे को मत पकड़ो, छोड़ दो। ये रोहन की माँ उससे कह रही है कि रोहन बेटा, चिड़िया के बच्चे को ना पकड़ो और उसे छोड़ दो, ये अच्छी बात नहीं होती है। ठीक है, उसकी माँ उसे समझा रही है। लेकिन रोहन क्या करता है देखिए, अब मैंने इसे पकड़ लिया, मैं पिंजरे में रखूँगा। रोहन क्या सोच रहा है कि अब मैंने जब इस चिड़िया को पकड़ लिया है तो मैं इसको कहाँ रखूँगा, पिंजरे में रखूँगा, है ना। और रोहन आखिरकार उसे पिंजरे में डाल देता है। देखिए यहाँ पे चिड़िया, ची ची लो पानी पियो। रोहन क्या कर क्या कह रहा है कि लो पानी पी लो। पिंजरे में उसे उसने पानी दे दिया। अरे पानी क्यों नहीं पीती, देखो मेंढक आया, मेंढक आया है। उतने में ही वहाँ पर मेंढक आ पहुँचता है और चिड़िया को जब वो पानी दे रहा होता है, मेंढक वहाँ पे आया और रोहन ने क्या किया, उसे भी एक पिंजरे में कैद करने लगा। अरे वाह मेंढक आओ, तुम भी पिंजरे में आओ। उसने उस मेंढक को भी पिंजरे के अंदर डाल दिया है। ठीक है, जितने भी प्राणी उसको नज़र आ रहे हैं, <clears throat> जीव नज़र आ रहे हैं, उन्हें पिंजरे में रखता जा रहा है। ठीक है, अब देखिए बाहर जब वो निकला गार्डन में, अरे गिल्लू आओ, तुम भी मेरे पिंजरे में आओ। ब्रूनो इसे मैंने पकड़ लिया। हाँ, अब क्या करा उसने, गिलहरी नज़र आई उसे, है ना, गिल्लू, तो उसने उस गिलहरी को भी पकड़ लिया और अपने डॉगी को कह रहा है देखो मैंने इसे पकड़ लिया है। अब देखिए आगे, ब्रूनो देखो अब हम साथ साथ रहेंगे। ब्रूनो ये सब उदास है, लगता है ये अपने घर जाना चाहते हैं। हम्म, उसने पहले क्या किया, सबको पिंजरे में कैद कर दिया, है ना। यहाँ पर गिलहरी है, मेंढक है और तोता है, चिड़िया है, है ना। <clears throat> उसने सबको बारी बारी एक एक पिंजरे में डाल दिया और ब्रूनो से कहता है कि चलो अब हम सब साथ रहेंगे। लेकिन ये तीनों तो उदास दिख रहे हैं, है ना। उसे एहसास हुआ इस बात का कि वो तीनों जो प्राणी हैं वो उदास हैं, है ना। और उस उन, ऐसा लगता है उसे कि उन्हें उनके घर की याद आ रही है। अब क्या होता देखिए, अगर कोई मुझे पिंजरे में बंद कर दे तो सबको पिंजरे से आज़ाद कर देता हूँ। हाँ वाह, सब प्रसन्न है। उसे एहसास होता है इस बात का कि अरे, ये उदास लग रहे हैं, फिर उन्होंने सोचने लगा, ठीक है, कि अगर कोई मुझे किसी पिंजरे में बंद कर देता तो मेरा क्या हाल होता, है ना? ऐसा एहसास किया है आपने कभी? तो उसे इस बात का अच्छे से एहसास हो गया कि भाई किसी भी प्राणी को जो है कैद करके नहीं रखना चाहिए, है ना? और वो ये सोच करके सारे प्राणियों को आज़ाद कर देता है। देखिए, सब जा रहे हैं अपने अपने घर और <clears throat> वह सब प्रसन्न है, वो सारे खुश हो जाते हैं। तो ये लेसन है हमारा, अपना घर सबसे प्यारा। हर किसी को अपना घर प्यारा लगता है है ना? हम सोचते हैं कि भाई हम पिंजरे में रखेंगे और उन्हें अच्छी से अच्छी चीज़ें देंगे, लेकिन जो प्राणी जहाँ रहना पसंद करता है, जैसे जंगल में उनका घर होता है, पेड़ पौधों पर घर होता है, किसी का बिलों में घर होता है है ना? तो वही उनका घर है और वही उन्हें सबसे प्यारा लगता है, ठीक है? तो इस इस जो लेसन का उद्देश्य है वो यही है कि भाई सबको अपनी अपनी आज़ादी पसंद है, अपना अपना घर पसंद है तो सबको अपने हिसाब से रहने दिया जाए, ठीक है? तो बेटा ये लेसन आपको समझ में आया होगा। इसके बाद इसकी जो एक्सरसाइजेस है वो हम नेक्स्ट लेसन में इंशाल्लाह कंप्लीट करेंगे, ठीक है? इस लेसन को आप दो या तीन मरतबा इसको स्टडी करें, पढ़ें, हाँ? और इस दुआ के साथ फिर से ये लेसन कंप्लीट होता है कि आप सेहतमंद रहें, तंदुरुस्त रहें, है ना? और हम सब के लिए भी दुआएं करें। अल्लाह हाफिज़।